ये kaita ka bharwa बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस सब्ज़ी है। इसको आप चावल रोटी के साथ भी खा सकते हैं। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उससे पहले आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए मैंने दो kaita लिए हैं। इसको कहीं कहीं chichinda, कहीं चिचड़ा भी बोलते हैं। बिहार में इसको kaita ही बोलते हैं। इसको धो के अच्छे से वॉश करके इसको सब सेम पीसेस में कट कर लेंगे। लगभग दो से ढाई इंच का पीस एक कट करेंगे। देखिए ऐसे मैंने कट कर लिए हैं। और इसका सारा बीज निकाल लेंगे। सारे पीसेस से मैंने देखिए निकाल लिए हैं और इसको एक बाउल में रख दिए हैं सारे पीसेस को। इसमें दो गिलास मैंने पानी ऐड किए हैं और थोड़ा सा नमक इसको बॉयल करने के लिए चढ़ा दिए हैं। ये दस मिनट में बॉयल हो जाएगा। और इधर मैं मसाला बना लेती हूँ। तो मैंने राई लिए थे और लहसुन और एक प्याज और इसमें मैं आधा चम्मच जीरा ऐड किए हैं और कुछ काली मिर्च। इसका पेस्ट बना लेंगे और थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लेना है। देखिए ऐसे मैंने एक ठीक पेस्ट बना लिए हैं। अब चाहे तो इसमें टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, मैंने ही ऐड किए हैं। देखिए बॉयल हो गया, इसको अच्छे से एक प्लेट में निकालें, इसको ठंडा होने के लिए अभी रख देते हैं, तब तक मसाला फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए मैंने पैन चढ़ा दिए हैं, उसमें चार चम्मच तेल ऐड किए हैं और जीरा का फ़ोरन हाफ़ चम्मच और दो तेज़पत्ता ऐड किए हैं। और इसमें दो लौंग ऐड करेंगे, लौंग से बहुत अच्छा सा फ्लेवर आता है। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हो, ऑप्शनल है। और इसमें मैं अब दो मिर्ची ऐड कर लेते हैं। मिर्ची इसमें ऐड करना बहुत ज़रूरी है, इससे बहुत अच्छा सा फ्लेवर आएगा मसाला में। देखिए मिर्ची भी पक गया। अब मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल के सारा पेस्ट ऐड कर लूँगी। हल्दी मैंने इसलिए डाले हैं ताकि ज़्यादा मसाला छींटा नहीं मारेगा।
देखिए सारे मसाला को और इसको मीडियम टू लो फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे, चलाते हुए ही फ्राई करना है। इसको हल्का सा भी छोड़ दीजिएगा तो कढ़ाई में चिपक जाएगा तो फ्लेवर ख़राब कर सकता है। तो इसलिए हमेशा चलाते रहिएगा। अब इसमें हाफ़ चम्मच हल्दी और एक चम्मच नमक ऐड कर लेते हैं। स्वाद अनुसार आप नमक ऐड कर सकते हैं इसमें। और एक चम्मच रेड पाउडर ऐड किए हैं। अब इसमें एक चम्मच मैंने सांभर मसाला ऐड किए। सांभर मसाला से बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। आपके पास जो भी मसाला है वो ऐड कर सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं। और आधा चम्मच गरम मसाला ऐड किए हैं। गरम मसाला ऐड करना ज़रूरी है इसमें, इससे अच्छा सा फ्लेवर आएगा। अब इसको ऐसे चलाते हुए फ्राई कर लेना है। और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है ये bharwa kaita. इसको आप चावल के साथ, रोटी के साथ जैसे चाहे वैसे खा सकते हैं। ये सबको बहुत पसंद आएगा, लगेगा कि बिल्कुल मछली जैसा इसका टेस्ट लगेगा। आप बना के ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरीक़ा से, मेरे तरीक़ा से। आप इसके मछली से भी अच्छा सा टेस्ट इसमें लगेगा। इसको देखिए, अब ये बिल्कुल मसाला भून गया है, कढ़ाई छोड़ने लगा है। देखिए, ये बिल्कुल भून के रेडी हो गया है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इधर कढ़ाई गरम कर लेते हैं। और इसमें थोड़ा सा ही तेल ऐड करना है। इधर देखिए kaita का पीसेस भी ठंडा हो गया है। अब इसको भर लेते हैं। तो मैं चम्मच से भर रही हूँ। हैंड से भरेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। देखिए ऐसे भर लीजिएगा सारे पीसेस को। ऐसे करके एक एक पीसेस को भर लेते हैं।
ऐसे करके सारे पीसेस को भर लेना है। इधर तेल भी गर्म हो गया है। अब इसमें मैं पीस डाल देती हूँ। इसको हल्के हाथों से ही पलटना है। ये फ्राई होने में लगभग 10 मिनट का टाइम लेता है। 10 मिनट में बिल्कुल फ्राई हो जाएगा अच्छी तरह से। हल्का सा ब्राउन होगा अंदर तो ऐसे पलट लेना है। आप चम्मच के सहायता से भी पलट सकते हैं इसको। हल्के हाथों से पलटिएगा फ्रेंड, नहीं तो मसाला निकल भी जाएगा। देखिए ऐसे करके पलटिएगा तो मसाला भी नहीं निकलेगा। ये खाने में तो बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार बना के देखिएगा तो आप बार बार ला के बनाइएगा इसको। जितना भी बनाइएगा उतना कम ही पड़ जाएगा, बहुत ही क्योंकि टेस्टी लगता है। ये चावल के साथ भी खा सकते हैं, दाल चावल के भी साथ, और ये रोटी के साथ भी खा सकते हैं। एक ग्रेवी वाला भी बनता है और एक फ्राई वाला भी बनता है। तो देखिए ये बन के रेडी हो गया है। ये अच्छे से फ्राई हो गया है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये ज़्यादा टाइम नहीं लेता है फ्राई होने में। इसको चम्मच की हेल्प से इसको निकाल लेते हैं। देखिए ऐसे करके मैंने निकाल लिए हैं। और ये जो मसाला हल्का सा निकल गया है, इसको ऐसे करके साफ करके और जो भी बचा हुआ पीसेस है उसको फ्राई कर लेंगे। देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। एक बार आप बना के ट्राई करिएगा तो इसको आप बार बार बनाइएगा। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। देखिए ऐसे इतना ये टेस्टी दिख रहा है, जितना ये टेस्टी दिख रहा है खाने में उससे ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। तो एक बार आप ज़रूर बना के ट्राई करिएगा, सब आपकी तारीफ़ किए बिना नहीं रहेंगे। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ। तब तक बाय बाय फ्रेंड्स।